हेलो दोस्तों थोड़ा बहुत बहुत स्वागत है जी थोड़ा अपने चैनल स्किजा ट्यूशन देवेच सबस्तों में दास देना जी जड़े भी कैंडिगेट ने मास्टर काटर देना या इटी ती दा सेकंड एक्जाम देना अपने टेलिग्राम ग्रुप देना जुड़ो उन्दे वेच डेल्ली जड़े कोस्टन्स ओंदे रेंदे हैं इंफर्मेशन भी जड़ी डेल्ली ओंदी इंदी है जरूर जिना ने एक्जाम देना जरूर जोड़ो जियों देना बहुत साइदा होगा थो आनू उन्तों मैं दास देना जी इंग्लिश्टी त्यारी आपा शुरू करन लगए हैं बहुत से कैड़ी देट दा मतलब में नू जड़े कमेंट भी आए कि सार इंग्लि और जड़े कुषको जड़े पार्ट्षैगे हैं गुषको टॉपी के जड़े डिक्रामार दे खेगे हैं थथो दो में दाज देना जी सब तो पहला कि इंग्लिश दे विचछों सान पताई कि बहुत वस सारे कैडिडियर कह दिनुदे कि सार इंग्लिश वीच्रों सान नो बहुत डार लगता है बट इंग्लीज तो सोख्वा सब्जाक्ट कोई हैगा नहीं बस इंट्रस्ट देना तो उसी इंग्लीज नो पढ़ दे जाना है बहुत बहुत दे जाना है इंग्लीज दी बिल्कुल चिंतान नहीं करनी ग्रामर दे टोपिक होई थो नो बहुत हद तक थो नो कवर करा दितने जानगे तो जेड़ी वो कैब है उभी करा दितने जाओ एक गल तुसी ते आना जेड़ी सारे जेड़ी वीडियो नो सुन रहे है थो न मैं दासना जी इंग्लीज डीडिंग वाल थोड़ा जा तुसी त आन दिन है डेली तुसी की करना जेड़ी तो कई जिमें मैं बहुत सारे कैंडिडेट नो क्या की ख़बार पड़ो पर में लुगान के सारे न्यूज पर पढ़या नी जानदा सानू समझ नहीं होंदी या सानू न्यूज पर पढ़न लगया मतलब सानू मतलब कह लो की दिया है ओना डेली तुसी एक पेज पढ़ना ही पढ़ना है ठोड़ी रीडिंग जदो तुसी कॉम्प्रियांशन नो एक्जाम से स्वालव करोंगे होर भी करी चिजा होनी या जेडिया थोनू रीडिंग नू पढ़के थोनू मेंट की पता लागे जाना कि नहीं एदा आ होगा रीडिंग आपनो 90% इंगलीश दे एक्जाम देवेच इंगलीश दे सेक्षन देवेच अपनी हेल्प कर दिया तब तुसी एक मतलब एक पेज जरूर पढ़ना है जदो भी थोनू लगदे बस एक पेज तुसी पढ़ देना है ओने विच जे थोनू लगए कि कोई व नहीं असी जरूर एक पेज पढ़ना ही पढ़ना है तो नो बहुत ज़्यादा हेल्प मिलू कि इंगलीश सेक्षन नो स्वलव करन दे लगए इक गल्थ होनु मैं होर दास्ते हैं कि जेसे बच्चे दा इंगलीश सेक्षन जेड़ा हाई हुन्द है जा क्यालों इंगलीश स स्ट्रोंग हुन्द है उस बच्चे दे पेपर विचों क्वालीश करन दे चांस है जड़े वद्ध हुन्द है हुन जड़ी गल्ला है आपका करने है सेकंड एक्जैम दी एना मतलब है कि फर्स्ट एक्जैम से देखो टैक्ट दा जिरा रिजल्ट आ चुक है अज तुसी द पर सेकंड दी एक एक नंबर पिच्छे मेर्ट बनूगी ठीक नंबर कि टा चंड क्र我要 कbenने होगा मतलब टैलो कि एक एक नंबर र तो यसंद्ध की फीच्चर तिकीया होगा त्द थोन नू उखा लग सॐँ इंग्लिश करके जड़ी तोड डिसलेक्शन हो जए इंग्लिश करके जड़ा नाम आज़े जड़ी लिस्ट आउगी होंदे वेच तागर कि यह ना सोचो कि सानु उखा लगदा है क्योंकि जड़ी तोड़ी कमजोरी है उनु तुसी ताकत बनालो जे ओहो ताकत बनांगी तो तुसी बहुत जल्द मतलब बाक्टी कैंडिड़ेट्स नालो जयामनो क्वालीफाई करन दे वच अग्य होंगे ताहुन डेली जो मैं थो नु समझाया तुसी नोट्स बनालाया ने इंग्लिश तो बिलकुर नी डर ना जेड़े कहन दिया कि सानु इंग्लिश तो डर लग पड़ दे जाओ उन्त अंदासदिया जी रेको फर्स्ट वर्ल्ड लिख्या हुया है इलेक्रिटी इलेक्रिटी ता मतलब हुन्द है रेडिनेस मतलब जदो आपा किसे चीज नू तियार रही है कोई ना कोई काम करन दे वेचे तियार रही है जिमें हून थोनु मैं क्या है कि तुसी जड़ा कापी लालो एक नोट से लालो मतलब ओनी नोट से बनाई चलो हुन तुसी दवा दव जड़ी कापी चक्की होनी है कई केंजी रेड ने लिखना शुरू करता हुन है ओनु की केंजरे है इलेक्रिटी डेली तुसी आवदी लाइफ दे वेचे वर्ल्ड न पता लगे मेंने कमेंट कर दियू वैसे जड़न आ लगे तो गूगल कर लेओ लेक्रीटी दा मतलब हुंदया डेडिनेस डा मतलब हुनदे ट्यार रहना कोई न कोई काम करनू त्यार थैयार रहना उच्षू कररना इन्दी सर्णॐम में जिए दे सर्णौनियम मतलब हुन् जड़ी काम करने वेचे दो आपा ready नी हुंदे next ज़ी admonish admonish दा मतलब हुंदा है किसे नू rebuke करना बतब दिकारना आई ते हिंदी दे लिखा दिकारना मतलब स्कोल्ड करना ज़ी आपा कह दिया किसे दी निंदा करनी ज़ी आपा पंजाबी दे लिखा दिया किसे दी निंदा करनी that is reprimand, rebuke, scold ज़ी में नू याद है तो उनू यही याद हो जाने आई वर्ड जो दो तुसी दो तो तीजे देन तुसी नू रिपीट कर लिया तुसी आपड़ा आप में नू कमेंड करके काओंगे ज़ी इंप्रूब होनी चुरू होगी एडमोनिश दा मतलब होंद है पंजाबी च लेखलो निंदा करना किसे दी तेन दा अंटॉनियम की यह प्रेज करना प्रेज दा मतलब होंद है परशंसा करना next है metal, metal दा मतलब होंद है उतसा उतसा दा जिमें spirit, spirit हो गया, fortitude हो गया, tenacity हो गया यह मतलब कि इन उतसा, enthusiasm ओभी लिखलो तुसी enthusiasm भी यह मतलब होंद है encourage भी यह मतलब होंद है कि इन मतलब मैटल दा कि इन दा इंटॉनियम की बनेया insensibility to callusiness यह मतलब जड़ा unathousiastic जड़ा इन मतलब होंद है इन उल्ट, insensibility to callusiness, मतलब होंद होंद कि उतसा ना होवे, किसे ज मतलब सुस्ती पानल में ठंडा पानल होवे that is, metal दा मतलब होंद है fortitude or tenacity next है calmiteous, calmites, जा कहलो calmites जा कलमेटिस जा कलमेटिस जा कलमेटिस जा कलमेटिस इना मतलब है नुकसान दे जड़ी चीज अपाननों नुकसान देवे यंदि स्नोनियम की है devastating say disastrous disastrous और devastating यंदि इन्टोनियम की है good और adventures यंदि मतलब तुसी लिख दे जाओ नालना बड़े important video है जी है इना वाली कोई चीज हुन दिया पूर्व प्रतिष्टित मतलब pre-eminent मतलब greatest हो गया leading हो गया lead करें मतलब सब तो foremost होगे और दुबाद जड़ा हैं दा अन्नोन और undistinguished जाद होनों काट समझ लाग रहे हैं लेकिन जीवे जीवे डेली करते जाओंगे तो याद हो जाओंगे next emulate emulate मतलब है किसे चीज़ी copy करना किसे चीज़ी नकल करना इन्हें सनोनिम के imitate और reproduce याद क्रोंवे में तुसी लिख दे जाओ next exonerate exonerate दा मतलब हुनद है किसे नूँ मुक्त करना किसे नूँ बरी कर देना absolve or clear यह सनोनिम है absolve or clear यह अन्टोनिम भी लिख लो जी charge and convict convict दा मतलब हुनद पीडित होना को इना कोई चीज़ीज तो next जी यह पकार लिया affront और उस्तो बाद आ गया comment comment दा मतलब हुनदा किसे दी praise करना मतलब सराहना करना compliment और applaud और antonyum क्योंगे criticize criticize किसे दी निम्दा करना next is perpetrator perpetrator दा मतलब हुनदा अपरादी sister guilty offender ता बड़े important word सीजी जसे दे जसे जो मैं बोले तुसी लिख दे जाओ एदा antonyum है innocent, innocent का मतलब हुनदा पोला तार यह important है तार सारे तुसी नोर्स बनोंदे जाओ डोज जाप दास word करनांगे, इंगलीज तो बिलकुर डड़न दी लोड ने बिलकुर easy subject है बने रोग जी साडे नाल, बहुत बहुत अन्वाद, बहुत बहुत शुकरिया टेलीग्राम नों जरूर जोइन कर लोग जी, बने रोग औराम तास